हेलो फ्रेंड आज की इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि सौफी फाई में अपना खुद का ड्रॉप सौपिंग स्टोर कैसे क्रेट करेंगे जी हाँ दोस्तों आज का वीडियो हमारा इसी टॉपिक पे है आज के इस वीडियो मैं आपको कम्प्लीटली बताने वाल कि किस तरह से आप लोग ई-कॉमर्स इस्टोर अपना खुद का क्रेट कर सकते हैं और साथी साथ दोस्तों आप लोग अली एक्सप्रेस जैसा कि दोस्तों बहुत बड़ा प्लेट फॉर्म है अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो गूगल में जाके आप लोग सर् करेंगे कैसे करेंगे तो इस वीडियो को बिना इसकिप किये शुरू से लेकर आखरी तक जरूर देखें अगर दोस्तों आप लोग पैसा कमाना चाहते हैं ड्रॉप सॉपिंग के मदद से तो इस वीडियो को आप लोग इसकिप ना करें क्यूंकि दोस्तों ये वीडियो आ आप कमा सकते हैं जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना इस फिल्ड में बहुत सारे लोग बहुत अधीक पैसा अर्णिंग कर रहे हैं अगर दोस्तों आप लोग जानना चाहते हैं कि यहाँ पर हम लोग कैसे account create करेंगे और यहां पर हम लोग किस तरह से यह सब जो प्रोडक्ट देख रहे हैं अपने ड्रॉप स्वापिंग साइड के ओपर कैसे इंपोर्ट करेंगे अगर दोस्तों आप लोग जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को सुरूस लेकर आखरी तक जरूर देखें तो चलिए विडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को हमेशा की तरह यही काऊंगा अगर दोस्तों आप लोगों को notification आपको सबसे पहले मिल सके और आप हमारे latest वीडियो का लुप सबसे पहले उठा पाएं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग कैसे account create करेंगे उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ Sofify में account create करने के लिए आपको simply Google में जाना होगा और वहाँ पे जाके आपको Sofify सर्च कर लेना है जैसी दोस्तों आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पे interface देखने को मिलेगा और आपको इस link के उपर करना है click जैसी दोस्तों आप यहां पे किलिक करोगे तो यहां पे दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है यहां पे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आप लोग फिलाल यहां पे फिरी प्लान को लेके सीख सकते हैं अब दोस्तों आप लोग अच्छी तरीके से website customize करना जान जाएंगे, अगर आप यहां से earning करना चाहते हैं, अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हैं, तो दोस्तों यहां पे आपको कुछ plan को buy करना होगा, फिलाल दोस्तों हम लोग यहां पे सारा कुछ video करने वाले हैं, तो चल यहां पे आप लोग डाल सकते हैं, तो चलिए फटा फट हम लोग email वगएरा यहां पे फिल करते हैं, तो यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं, हमने अपना email ID डाल दिया, password डाल दिया, और हमने अपने store का नाम भी रख लिया, जिसका नाम हमने रखा है Tech Israel, तो अब सिंप करना चाते हैं, कुछ भी अगर करना चाते हैं, नहीं करना चाते हैं, तो यहां पे yes करके आप skip के उपर जाएंगे, अब दोस्तों यहां पे आपको अपना नाम और address, उसके बाद दोस्तों आप लोग अपना city, country, zip code, और यहां पे state, phone number, अगर आपके पास domain है, तो यहां प सारा information यहां पे fill कर लेते हैं, अब यहां पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, हमने सब कुछ यहां पे fill कर लिया है, अब दोस्तों यहां पे आपको enter my store के उपर आपको करना है click, तो यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं, आपको कुछ इस तरह का यहां पे interface मिलेगा, अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहां से आप लोग अपना plan भी select कर सकते हैं, अगर आप यहां पर select plan के उपर जाएंगे, तो आपके सामने कुछ अलग सा यहां पर interface दिखेगा, तो यहां पर दोस्तों आप लोग दे सकते हैं, आपके सामने 3 plan हैं, आप अगर यहां प पर दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं, आपके सामने कुछ इस तरह का यहां पर interface देखने को मिलता है, अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पूछ आप यहां पर इंस्टाल करना होगा, चलिए हम लोग apps के उपर करते हैं, कलिक जैसी दोस्तों यहां पर हमने किया और यहा टैब में यहाँ पे ओपें हो जाएगा अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिल जाता है अब दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ एप्लिकेशन को इंस्टॉल करना होगा यहाँ पे दोस्तों देख सकत अप except time for this we have 5 इुवर नेक्ट करेंगे लिए करने के बाद आपको यहाँख अपर इसे इंस्टॉल करना होगा चलिए मैं आपको बताता हूं कैसे करना यहां पे दोस्तों एप solve जो देख पिसके उपर करेंगे क्लिक तो यह जो है install हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस मिल जाता है अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर और भी आपको कुछ करना है जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं add your first product तो यह सब चीज हम install हो चुका है अब दोस्तों हमें एक और एप को install करना है उसका भी काम दोस्तों बहुत ही important है अगर दोस्तों आप लोग उसे करते हैं तो आप अपने drop shopping store को बहुत जल्दी grow कर सकते हैं अब दोस्तों हम लोग एक और apps को यहाँ पर install करेंगे जिसका नाम है looks simply हमने यहाँ प करने के बाद दोस्तों यहां पर मैं आपको देखा दूँँ कौन सा है यह वाला apps है simply आपको इसके ओपर करना है click क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आप इसे free में भी 14 दिन के लिए use कर सकते हैं और साथी साथ दोस्तों अगर आप आप बाइ करना और यहां पर आपको install app के ओपर करना है click उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का यहां पर इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहां पर दोस्तों आपको करना है skip जैसी दोस्तों आप यहां पे script के उपर करोगे तो आपके सामने यह notification देखने को मिलेगा और यहां पे use looks free के उपर आपको करना है click अब यहां पर दोस्तों आपको करना है finish के उपर click तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह finish हो चुका है अब हम लोग इसके dashboard पे चलते हैं अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह जो apps है यह आपके product का review बताएगा अगर दोस्तों आप लोग अपने product को sell करते हैं तो कोई भी viewer यहां पर आके review rating देगा अगर माली यह जादे traffic आता है तो लोग क्या करेंगे कि आपके product को buy करने से पहले review जरूर देखते हैं इसलिए दोस्तों इस app का use होता है यह आपके product को sell करवाने में बहुत ही मदद करने वाला है इसका use हम आगे चल के करेंगे अब दोस्तों हम लोग इस page को यहाँ पर refresh करेंगे और यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा app जो है यहाँ पर install हुआ है या नहीं हुआ है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह install हो चुका है उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पर फिर से क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं आपको बता दूँ के एक apps और आपको install करना है simply दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते है product reviews इसके उपर आपको करना है क्लिक यह completely free है आप इसे free में use कर सकते हैं add apps के उपर आपको करना है क्लिक जैसे दोस्तों आप यहाँ पे करोगे यह successfully यहाँ पर install हो जाएगा यानि add हो जाएगा अब हम लोग इसे install करते हैं simple दोस्तों यहाँ पर install app के उपर करेंगे click तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह install हो चुका है अब यहाँ पर किसी भी तरह का दिक्कत नहीं है अब दोस्तों आप लोग अपने domain को यहाँ पर search करके देख सकते हैं कि आपका जो store है यह ready हुआ है या नहीं हुआ है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह आपका domain है आप इसे यहाँ से copy करेंगे copy करने के बाद आप new tab में यहाँ पे open करके देखेंगे कि आपका जो store है यहाँ पे ready हुआ है या नहीं हुआ यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यह by default यहाँ पे आपको layout मिलता है theme मिलता है तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे theme का काम करते हैं आप simply दोस्तों आपको जाना होगा यहाँ पे home के ऊपर home के ऊपर जाने के बाद मैं आपको बताता हूं कि आगे क्या करना है यहाँ पे दोस्तों आपको customize theme के ऊपर आपको करना है क्लिक और आपको यहाँ पे कर देना है फिरी है तो सिंपरी दोस्तों यहां पर हम सिंपल थीम सेलेट करेंगे लाइट के ऊपर किलिक करेंगे उसके बाद दोस्तों हम लोग यहां पर यहां पर देख सकते हैं आपका थीम जो है यहां पर सक्सेसफुल यहां पर अभी एक्टिव हो रहा है यहां पर देख सकते हैं य आप लोग कंफ्यूज हुजाएंगे कि बहाई यह क्या हो गया इसराईल दो कर रहाता ह humming अब इस कर talk भाइब दोस्तों करने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख रहा है यह password मागधा अब यहां पर इसे अंटीक करना है, अंटीक करने के बाद यहां पे आप कुछ भी लिख दे, चलिए हम यहां पे लिख देते हैं, इसराइल, ठीक है, हमने यहां पे नाम लिख दिया, इसराइल पासवर्ड में, अब दोस्तों यहां पे आपको सेव करना है, सेव जैसी आप करोगे, तो यह आपको बताने के लिए हम बता रहा है ठीक है तो आपको अपने हिसाब से अपने साइट का home page का title देना है और यहां पर आपको description देना है जो भी description आप अपने हिसाब से यहां पर देंगे वो आपके लिए बहतर होगा simply अभी हम description यही दे देते हैं आपको अपने साइट से रिलेटेड ही यहां पर description देना है जो कुछ भी आपने साइट के ओपर import करेंगे उसके बारे में यहां पर details में बताएंगे अब दोस्तों यहां पर आप देश सकते हैं अपने साइट को Google वगएरे में सब्मिट करना चाते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका code जो होता है Google Analytics का code आपको यहां पर paste करना है उसके बाद दोस्तों यहां पर देख सकते हैं Facebook Pixel ID आप यहां पर इसे डाल करके डालने के बाद दोस्तों आप यहां पर completely save कर देंगे चलिए हम लोग यहां पर save कर लेते हैं उसके बाद दोस्तों आपको जाना है फिर से home के उपर home के उपर जाने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं यह green हो चुका है उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहां पर अगर आप लोग चाहोगे अपना खुद का domain एड़ करना तो यहाँ पर आप करोगे click उसके बाद आप यहाँ पर add domain के ओपर करोगे click जैसी दोस्तों आप यहाँ पे करोगे, करने के बाद आपके सामने कुछ अलग सा यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ से अपना खुद का आप लोग कस्टम डोमेन एड़ कर सकते हैं, अगर आपके पास डोमेन नहीं है तो यहाँ से बाइनौ डोमेन के उप हमारा साइड अभी देखने को मिलेगा और यहाँ पे अभी हमने एक भी प्रोडक्ट को एड़ नहीं किया है, तो चलिए सबसे पहले तो हम लोग प्रोडक्ट को एड़ करते हैं, उसके लिए दोस्तों हम लोग चलेंगे सबसे पहले होम के उपर, होम के उपर जाने के आपको अपना एक साइड ओपेण करना है, जैसा कि फ्रेंड हमने आपको शुरू में ही बता दिया था, यहाँ पे आप देखशकते हैं, यह साइड है, इसको दोस्तों आपको लोग इन करना होगा, आपको मैं बता दूँ कि यहाँ पे आप लोग लोग इन कैसे करेंगे, और साथी साथ दोस्तों अगर आपके पास account नहीं है तो यहाँ पे आप join free account के उपर आप यहाँ से करेंगे click, जैसी दोस्तों आप यहाँ पे करोगे तो आपको अपना email ID और password यहाँ पे कुछ डाल देना है और आप यहाँ से account create कर पाएंगे बहुत ही आसानी के साथ, तो चलिए हम लोग अपना email ID यहाँ पे paste करते हैं उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे एक password भी डाल देते हैं अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं create account को option है इसके ओपर आपको करना है click और आपको एक email जाएगा उसे आपको verify करना होगा तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं alie express के तरफ से मुझे एक email प्रापत हुआ है चलिए हम इसे यहाँ पे open करते हैं open करने के बाद दोस्तों हम इसे यहाँ से confirm करेंगे जैसी दोस्तों हम यहाँ पे confirm करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें congratulations कह रएब हैं कि और भाई आपका आप अप्टों मेटिक यहां पर लॉग इन हो चुका है अब आप लोगे यहां से दोस्तों आप लोग जो भी प्रॉडक्ट अगर अपने साइड के ओपर देखाना चाते हो तो बहुत यहां से आप लोग इनपोर्ट कर सकते हो तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे करना है, उसके लिए दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आपके पास एक extension होना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि दोस्तों free है, चलिए मैं आपको देखाता हूँ कि कौन सा extension, यहाँ पर देख सकते हैं, यह पर आपको इस extension को आपको यहाँ पर करना है, तो यहाँ पर दूस्तों add to chrome कि उपर करते हैं कि लिए अपर अपर अप बहुत है कि रख लेते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यह add हो चुका है अब मैं आपको बता दूँ कि कैसे आप लोग किस तरह से अपने product को अपने site के ओपर import करोगे तो चलिए फटा फट हम लोग यहाँ पर इसे refresh कर लेते हैं एक बार उसके बाद दोस्तों हम लोग चलेंगे AliExpress के ओ बहुत ही आसानी के साथ आप कर सकते हैं जैसा कि फ्रेंड यहाँ आप दे सकते हैं different different category है चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले mobile के ओपर चलते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हमने जैसे अभी mobile का category हमने open किया है तो simply अभी हम इस mobile को चाहते हैं अपने site के ओपर देखाना देखाने के लिए दोस्तों आपको इसको open करना होगा ठीक है चलिए मैं आपको यहाँ पर open करके देखा रहा हूँ आप दोस्तों जैसे आप इसे यहाँ पर open करोगे open करने के बाद आपको आपने जो chrome का extension जो यहाँ पर add किया है तो simply आपको इसके ओपर करना है क्लिक क्लिक करने के ब दोस्तों हम यहां पे पहुंचेंगे पहुंचने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं यह product हमारा इस site के ओपर add हो चुका है अब दोस्तों यहां पे import to store के ओपर click करेंगे तो इससे क्या होगा का दोस्तों कि हमारे site के ऊपर यह जो drop shopping का जो हमने site create किया है इसके ऊपर product publish हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यह जो product है हमारे site के ऊपर देखने लगेगा तो चलिए हम लोग अपने site को एक बार refresh करके देखते हैं कि भाई product आया है या नहीं आया है तो यहां पर भी हम लोग इसे refresh करते हैं तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा एक product यहां पर आ गया वो भी automatic अब दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूँ कि यहां पर जो होता है product वगेरा ठीक है आप देख सकते हैं सारा details के साथ यह product यहां पर import हुआ है जैसा कि friend आप यहां पर देख सकते हैं अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इसका जो price जो होगा यहां पर आपको कम देखने को मिल रहा है इसे आपको manually यहां पर set करना होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा अब दोस्तों यहां पर बात रही कि भाई अगर आपके site के ओपर कोई भी वन्दा आया तो इस product को आखिर क्यों buy करेगा सबसे बड़ी बात यहां पर यहां पर क्योंकि दोस्तों यहां पर कोई भी review है नहीं तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप इसका review यहां पर यानि original review जो होता है जो लोग aliexpress के उपर जो भी लोग review करते हैं review जो वहाँ पर submit करते हैं वो कैसे import करेंगे अपने site के उपर अब दोस्तों उसके लिए आपको जाना होगा अपने sofify के dashboard पे जाने के बाद आपको app के उपर करना है click जैसी दोस्तों आप यहां पर आओगे तो यहां पर आप देख रहे हैं locks photo review simply आपको उसके open करना है open करने के ब ठीक है copy हमने कर लिया अब उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको plus का icon जो देख रहे हैं एक नया tab यहां पर open करना है और इस book marks के उपर आपको करना है click क्लिक करने के बाद आपको more की उपर जाना है और जाने के बाद दोस्तों यहां पे इसका नाम आप दे दें लुक्स हमने दे दिया यहां पर looks और दोस्तों लोग भी इस प्रोड़क्ट को बाई किये होंगे तो जरूर इसका रिव्यू वगेरा यहां पर सब्मिट किया गया होगा तो इसका औरिजिनल रिव्यू अपने स्टोर के ओपर देखाने के लिए हमने आपको प्रोसेस बताया उसे आपको फॉलो कर लेना है फॉलो करने के ब जैसी दोस्तों आप यहां पर करोगे तो आप अपने प्रोड़क्ट को जिस भी प्रोड़क्ट को अमाली दिया प्रिव्यू यहां पर इंपोर्ट करना चाहते हैं उसे सलेक्ट करोगे सलेक्ट करने के बाद आप यहां पर प्रिव्यू इंपोर्ट के ओपर करोगे क्लिक यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, इस तरह का आपको introduction यहाँ पर बताया जाएगा, आपको simply यहाँ पर import के ओपर करना है, click, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, हमने सारा process यहाँ पर कर दिया है, अब यहाँ पर हम लोग import कर रहे हैं, तो यहाँ पर दोस्तों यह आया है या नहीं आया है जिनपलयी दोस्तों हम लोग यहाँ पर उसे रिफ्रेश कर लेते हैं रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे इस इसका जो rating है काफी अच्छा rating है और शाती साथ दोस्तों यहाँ पे इसका review भी कुछ लोगों ने किया है जो कि दोस्तों यह original review है अगर आपके store के ओपर लोग पहुंचते हैं review देखते हैं तो आपका product जरूर बाई किया जाएगा इससे आप लोग अपने drop shopping store को जल्दी grow कर स है कि हम अब computer चाहते हैं तो computer के ऊपर करेंगे click क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे आप आओगे यह extension को जैसे add कर लोगे तो आप यहां से direct कर सकते हो यहां पर दोस्तों देख सकते हैं यह automatic ऊपर में notification मिल रहा है आपको यहां पर इसी तरह से जितना यह product चाहिए सब को यहां से add कर सकते हो बहुत ही आसानी के साथ उसके बाद दोस्तों एक बार जा करके आप वहां पर export कर दोगे ठीक है यहां पर देख सकते हैं हमने सब को यहां फटाफट एड किया हुआ है तो यहां पर दोस्तों आप देश सकते हैं हमने बहुत सारा प्रोडक्ट को यहां पर इंपोर्ट किया है अब चलिए हम लोग चलते हैं इसके साइट के ऊपर और यहां पर आपको लिस्ट मिल जाएगा टोटल लिस्ट आपको यहां पर देखने को मिलेगा यहां पर आप कर देखने लिए हैं तो यहां पर दोस्तों आप लोग दीच सकते हैं साहरा यहां पर प्रॉफ्रेश कर कर लें लेकिन हमारे हों व्स अहीं डीक्राह कि तो आपको बता दूँ कि यहां पर एक और कैटेगरी आपको देखने को मिला इसके उपर आप किलिक करो तो आपका product सारा का सारा यहाँ पर आपको देखने में मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, सारा product जितना भी हमने add किया है, सब product आपको यहाँ पर मिल जाएगा, अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप लोग चाहते ह मिल जाएगा ठीक है आप यहां पर देख सकते हैं आपको टोटल प्रोड़क्ट यहां पर देखने को मिल जाता है संपली दोस्तों आपको जो इडिट करना है मैं आपको बता दूँ इसके ओपर आपको करना है क्लिक कोई भी एक प्रोड़क्ट के ओपर मैं आपको यहां पर आयता हूँ कि कैसे आप इसे एडिट कर सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों आप देश सकते हैं, यह एडिट हो चुका है, अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप चाहते हो कि इस प्रोड़क्ट को होम पेज में देखाना, तो आप कैसे देखाऊगे, जैसा कि करने के बाद, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इसका प्राइज वगजर ऐगर सेट करना है, तो वह भी बहुत है आसानी के साथ, आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, जैसा कि फ्रेंड यहाँ पे आप दि derived है, यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे, यह इडिट हो जाए अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इसका सही प्राइज क्या होगा यहाँ पर दोस्तों इसके साइट की ओपर जाएंगे यहाँ पर साड़े पांच डॉलर बताया जा रहा है लगभग दोस्तों यह हो जाता है तो यहाँ पर दोस्तों आप देश सकते हैं इस product का यहाँ पे 5$ बताया जा रहा है लगबग इसका जो price हो जाता है मैं आपको बता दूँ यहाँ पे दोस्तों आप देश सकते हैं हमने find करके रखावा है 388 रूपया 91 पैसा तो आपको यहाँ पे इसे लिख देना है ठीक है यहाँ पे आपको इसे paste कर देना है paste करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे इसे save करेंगे तो इसका जो original price है वो price भी आपको दिखेगा और शाती साथ आपको यह product home page में भी देखने को मिल जाएगा तो चलिए हम लोग इसे अभी refresh करके देख लेते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यह product आ चुका है अब हम लोग इसको यहाँ पे click करके देख लेते हैं किसका जो price हमने जो set किया यहाँ पे आप देख सकते हैं 388.90 पैसा यह completely यहाँ पे दिख रहा है अब दोस्तों यहाँ पे जो home page में है इसका दाम यहाँ पे कम दिख रहा है चलिए हम लोग इसे भी ठीक करते हैं तो इसको ठीक करने के लिए दोस्तों यहाँ पे आपको edit का option मिल जाता है edit के उपर आप click करोगे जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे click करोगे तो यहाँ पे आपको सारा details मिल जाता है कि यहाँ पे इस product का कितना दाम है क्या है नहीं है तो यहाँ पे दोस्तों आप देश सकते हैं यहाँ पे भी आपको वही prize यहाँ पे set करना होगा अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ है अगर आप लोग चाहते हैं कि text works भी लेना तो यहाँ पे tick कर लिजेगा उसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे नीचे भी कुछ setting कर सकते हैं अपने हिसाब से कि यह product कितना kg का होगा क्या है नहीं है और शाती साथ दोस्तों यह country भी आप यहाँ से select कर सकते हैं अपने हिसाब से अगर दोस्तों आपको यह product नहीं चाहिए तो आप यहां से इसे delete भी कर सकते हैं तो इसी तरह से आपको यहां पे save कर लेना है उसके बाद दोस्तों यहां पे जतना यह product है सब को आप यहां पे बारी बारी से click कर लिजेगा click करने के बाद आप लोग अपने हिसाब से अपना price वगेरा यहां पे आप set कर लिजेगा ठीक है तो इसी तरह से आप लोग जितना भी चाहो उतना product को Ali Express से अपने site के ओपर import कर सकते हो और अपने drop shopping site को grow कर सकते हो और यहां से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो हब दोस्तों यहां पर बात रही कि हमने जो यहां पर product डाला दिया है और यह थीम जो है हमारा कस्टमाइज नहीं है उसके लिए दोस्तों हमें जाना होगा यहां पर Home के ओपर घाने के बाद यहां पर Theme के ऊपर करना है click Click ぜひ कोई सटमाइजी के ऑपर जाना होगा है यहाँ करना है उसके बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं आपको option मिल जाता है free theme का यहां पर आपको करना है कलिक, कलिक करने के बाद दोस्तों आप इस theme को यहां पर select करेंगे, ठिक है add to library करेंगे, то यहां पर दोस्तों आप देख्सकते हैं यह adding हो रहा याणि add होने का process यहां पर start हो चुका है, तो यहां पर दोस्तों आप देख्सकते हैं यह theme रहे हमारा add हो चुका है, हम लोग customized theme के ओपर जाएंगे, जाने करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का यहां पर थीम देखने में मिल जाएगा अब आप लोग यहां पर इसे पब्लिश कर सकते हैं सिंपरी दोस्तों आप लोग यहां पर इसे पब्लिश के ओपर करें किलिक पब्लिश के ओपर जैसे आप किलिक करोगे करने के बाद दोस्तों यह जो theme है आपका completely यहाँ पे change हो जाएगा और दोस्तों यहाँ पे आप इसे refresh करके भी देख सकते हो यहाँ पे दोस्तों हमने इसे refresh किया refresh करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे interface मिल जाता है और यहाँ पे जैसे किलिक करोगे तो जतना यह product अभी अभी हमने यहाँ पे update किया है total product यहाँ पे आपको देखने में मिल जाएगा आपको बाड़ी-बाड़ी से सारे को इडिट करना होगा सारे का प्राइज वगेरा सबको बढ़िये तरीके से यहाँ पे update करना होगा जैसा कि फ्रेंड हमने आपको बताया अब साथी साथ दोस्तों अगर आप लोग चाते हैं इसे कस्टमाइज करना तो बहुत ही आसानी के साथ आप कस्टमाइज कर सकते हैं उसके लिए दोस्तों यहाँ पे जाना है online store के ऊपर जैसे आप यहाँ पे करता है अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोगों लगाना तो बहुत ही आसानी के साथ आप यहाँ से लोगों लगा सकते हो जो भी लोगों आप लगाना चाते हो बहुत ही आसानी के साथ यहाँ पर लगा सकते हो चलिए हम यहाँ पर सोफिफाई का है हमने एक image को यहाँ पे डाल के रखा था चलिए हम इसे यहां से अपलोड करके सेव कर लेते हैं उसके बाद दोस्तों आपको यहां पे option मिल जाता है कि अगर आप यहां पे कुछ हमने आपको बताया था अब आप इसे drop down करके ऊपर नीचे भी लगा सकते हैं ठीक है अपने हिसाकर से जहां भी रखना चाते हैं आप कर सकते हैं, कोई भी दिकत नहीं है, यहां से आप लोग यतना भी menu बनाना चाहते हैं, add menu करके आप लोग menu बना सकते हैं, अब दोस्तों यहां पर आपको और मैं बता दूँ कि यहां पर आओ और आप क्या changing कर सकते हैं, यहां पर दोस्तों आप दे सकते हैं, text वगरा भी changing ठीक है उसके बार दोस्तों यहां पर आपको थीम सेटिंग का ऑफसन मिल जाता है यहां से आप लोग गेला भी अपना बैकगरॉंड का चेंज व गड़ा कर सकते हैं और साथी साथ दोस्तों यहां पर आप लोग बहुत कुछ कर सकते हैं सोसल मीडिया का लिंक वगरा यहां से फैविकोन, आईकोन वगरा भी आप लोग यहां पर अपना डाल सकते हैं, जैसा कि फ्रेंड हमने यहां पर डाल दिया, आप यहां पर सारा कुछ कर सकते हैं, और साथी साथ दोस्तों यहां पर चेक आउट का जो पेज आप देख रहे हैं, इसका भी आते हैं, अपने साइट के ओपर इंपोर्ट कर सकते हैं, बहुत ही आसानी के साथ, हमने आपको बताया कि किस तरह से आप लोग अली स्प्रेक्स को यूज करके अपने ऑनलाइन स्टोर में अपने प्रोड़क्ट को इंपोर्ट करके पैसा कमा सकते हैं, बहुत ही आसानी के स के और आप हमारी लिटेस्ट वीडियो का लूब सबसे पहले उठा पाएं थैंक्यू फूर वाचिंग